दोस्तो हैंस्टो कॉमबैट का एड्रॉप आने में आप सिर्फ 10 दिन बाकी है इन 10 दिनों में हमें कुछ ऐसी चीज़े करनी है जिसकी वाजा से हमें जो एड्रॉप में अमाउंट मिलने वाला है न वो सीधा डबल मिलेगा जी हाँ दोस्तो अगर आपने ये चीज़े कर ली इन टास्क को सीधे सीधे कंप्लीट कर लिया तो आपको एड्रॉप की अमाउंट डबल मिलेगी तो चलिए जानते हैं कि वो कौन सी ऐसी चीज़े है जो अगर हमने कर ली तो हमें एड्रॉप डबल मिलेगा तो जैसा कि देख सकते हैं आपना हैंस्टो कॉमबैट सबसे पह होगा यानि कि हम कौन सा टास्क कितनी महनत से कर रहे हैं उसके हिसाब से हमें यहाँ पर पॉइंट मिलेंगे जैसा कि देख सकते हो कि सबसे ज्यादा आज भी प्रॉफिट पर आर पढ़ी पॉइंट मिलने YouTube अगेडा पर वीडियो जालते हैं वो देखते हैं ना वो भी काफी जादा important रहने वाले हैं क्योंकि उनके उपर भी हमें airdrop allocation points मिलेंगे तो सबसे पहले हमें यहाँ पर earn वाले section पर आ जाना है यहाँ पर आप देख सकते हो कि जब भी hamster combat के channel पर कोई वीडियो अपलोड होती है तो यहाँ पर वो उस वीडियो का task दे देते हैं अगर हम लोग वो वीडियो देखते हैं तो हमें सीधे एक लाग coin मिल जाते हैं तो आपको कोई भी वीडियो miss नहीं करनी है साथ ही साथ earn वाले section पर यहाँ पर नीचे और भी कई सारे task दिये हुए हैं उन्हें भी तुम्हें complete कर लेना है जैसा कि देख सकते होए कि follow us on facebook यानि hamster combat का जो facebook page है हमें उसे follow कर लेना है उसके बाद hamster combat के instagram page को follow करेंगे फिर hamster combat की जो telegram channel है उसे भी हमें join कर लेना है और ये काफी जादा important रहने वाला है क्योंकि ये जो telegram का channel है ना उसके उपर इन लोगों ने एक achievement card भी दिया है और जैसा कि आप लोगों को पता है कि achievement card काफी जादा important है तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ अगर आप लोग यहाँ पर by skin पर click करके achievement वाले section पर आते हो ना तो यहाँ पर आपको वो card दिख जाएगा जैसा कि देख सकते होगी थोड़ा सा हम लोग नीचे स्क्रोल करेंगे जैसा कि यहाँ पर देख सकते होगी subscribe to hamster tg यानि hamster combat के जो telegram channel है उसे subscribe किये हुए आपको कितने दिन हुए है जैसा कि देख सकते हो कि 10 दिन हुए है तो आप लोग 49% लोगों में आते हो यानि कि जितने भी लोग hamster combat खेलते हैं ना उन में से आधे लोगों ने तो hamster combat के telegram channel को जोईन कर लिया है यानि उनको जोईन किये हुए 10 दिन हुए है अगर आप 30 दिन पर क्लिक करते हो तो 30 दिनों के अंदर महस 47 लोग है ये भी एक काफी ज्यादा बड़ा नमबर है लेकिन अगर आप 100 दिनों से hamster combat के telegram channel को subscribe किये होना तो आप लोग top के 4% लोगों में आते हो तो ये task तो अगर आपने already complete कर लिया है तो आपका फायदा है क्योंकि आभी 10 दिनों में तो इसके लिए आप कुछ नहीं कर सकते इसके लिए हमें दूसरे task देखने होंगे तो इसके लिए हम फिर से a drop ओले section पर आ जाएंगे अब यहाँ पर points पर नीचे जाते हैं तो यहाँ पर friends वाला option तीसरे नंबर पर है यानि कि आपने कितने friends को invite किया है अब इसमें तो फायदा उन्हीं लोगों का है जो YouTubers है और जो Twitter और पर बड़ी बड़ी updates डालते हैं और उनके 1000 followers है क्योंकि हम लोग ज्यादा सेथा कितने लोगों को invite कर सकते हम लोग ज्यादा से ताब 10 लोगों को invite कर सकते वो भी कई लोगों के लिए बहुत ही बड़ा task है लेकिन फिर भी अगर आप लोगों कोई friend को invite नहीं किया है न तो मैं आपको highly recommend करूँगा कि आप लोग इन 10 दिनों के अंदर अपने कुछ दोस्तों को जरूर जोइन कराए ताकि आपको यहाँ पर भी अच्छे खासे points मिल सके अब friends के नीचे हमें achievements वाला section दिख जाएगा तो यह है जो हमें achievements की card मिलते है न उसका section अब यहाँ पर हम लोग फिर से उसी section मर आ जाएंगे जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर काफी साड़ी achievements है आप लोग जितना top के 0.1% में आओगे न उतना आपका फायदा होने वाला है क्योंकि अगर आप top के 1% में भी हो तो 1% भी 3 million होता है क्योंकि hamster combat के जो total users है वो 300 million से भी ज्यादा है जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो जो सबसे ज्यादा rare cards है ना उन में से कुछ यह है जैसा कि rescue team अब जो hamster combat को starting से खेल रहा है उस समय उनको यह rescue team वाला card मिल चुका था इसके लिए तो हम कुछ नहीं कर से हैं लेकि हम जो चीज कर सकते हैं वो है कि hamster combat की youtube videos देखना जैसा कि 25 वीडियो भी सिर्फ 7.5 परसंट लोगों नहीं देखी है आप लोग ज्यादा से ज्यादा earn वाले section पर जाकर रोजाना hamster combat की videos देखिए जिससे आपके airdrop के उपर काफी बरा impact पढ़ने वाला है अब अगर हम दूसरे achievements की बात करें जो आप लोग easily पूडा कर सकते हो यानि पर आप देख सकते हो कि level 25 के उपर आपने अगर कोई card upgrade किया है ना तो आप सीधा top के 0.54% में आ जाते हो यानि कि आप बहुत ही अच्छे खासे points ले सकते हो तो आपको ये जरूर ट्राय करना है कि अपना कोई भी card level 25 तक upgrade कर ले इस चीज़ के लिए आपको सबसे सस्ता जो number पर ही KYC का card है अब अगर हम और भी कुछ achievement points की बात करें तो यहां पर देख सकते होगी achievements के नीचे telegram subscription है यानि कि आपने hamster combat का जो telegram channel है वो कितने दिनों से join किया है जिसके achievement मैंने अभी आपको बताई थी इसके लिए भी हम लोग ज्यादा कुछ नहीं कर सकते क्योंकि आप अगर हम सबसे आखरी point बात करें तो वो है कीज का अब कीज के लिए आपको यह सारे games download करने पड़ेंगे जैसा कि देख से प्लेगरांड में आकर काफी सारे games है अगर आपने आपनी ID पर बहुत ज्यादा मेहनत की है आपका profit per hour वगड़ा काफी अच्छा है तो मैं हिस्सिमाल करते हो तो आपको यहाँ पर जो अच्छुमेंट है सबसे नीचे card है ना जिसका नाम है cheating is bad यह card आपको मिल जाएगा और अगर यह card आपको मिल गया तो यह आपका बहुत ही बुरा impact होगा airdrop पर जिसकी वज़ा से आपके airdrop यह amount काफी कम हो सकती है तो कभी भी अपने account में key generators का हिस्सिमाल ना करें अब 10 दिनों में आपको करना यह है कि इन में से कोई भी एक अच्छा खासा game download करना है और उसके उपर मेहनत करके keys को जमा करना है जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो कि काफी सारे games है इन में से आपको कोई भी एक दो games download करने है उनको play करना है और वहाँ पर जो code आता है वो copy करके इस game पर click फिर से करके यहाँ पर paste कर देना है जिससे आपको हर code के उपर एक एक key मिलती रहेगी so 10 जिनों में आप ज़्यादा से ज़्यादा keys जमा कर सकते हो hamster combat की team ने तो कहा है कि keys का a drop के उपर ज्यादा कुछ impact नहीं पड़ने वाला है लेकिन थोड़े से भी जो हमें points मिलेंगे वो हमें क्यों miss करने है तो simply हमें यहाँ से game download करना है और उसे खेलना है और जो सबसे important चीज है ना वो है हमारे daily task जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर daily reward है वो तो हम game open करते ही collect कर लेते हैं उसके बाद है daily cipher यह भी हमें रोजाना complete करना है क्योंकि इसके उपर भी allocation points मिलने वाले हैं उसके बाद में है daily combo इस combo को हमें रोजाना रोजाना पूडा करना है और उसके बाद में है mini games mini games भी हमें रोजाना complete करने हैं क्योंकि यह लोग जो hamster combat वाले हैं वो आचानक आगे कभी भी snapshot ले सकते हैं यानि कि वो आचानक किसी भी date को announce करेंगे कि यह लोग snapshot लेने वाले हैं अब snapshot होता यह है कि वो लोग आचानक से आपके account की जो हर एक task है ना उसका आप एक मान सकते हो कि screenshot ले लेंगे मतलब literally आपके screen का तो screenshot नहीं लेंगे लेकिन आप समझने के लिए यह समझ सकते हो कि आप कौन सा task पूड़ा कर लिया है जैसे कि daily combo पूड़ा किया है या नहीं daily cypher पूड़ा किया है या नहीं mini games complete किया है या नहीं यह साड़ी चीजों का अचानक से snapshot ले लेंगे यानि इससे उनको अंदाजा लगेगा कि आप कितनी seriousness से game को खेल रहे हो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि daily task जरूर से जरूर पूड़ा कीजे ताकि airdrop की amount आपको ज्यादा से जादा मिल सके अब यहा आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेर और ऐसी ही informative वीडियो के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए मैं मिलता हूँ आपको इस नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई